हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने के दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।
दोस्तों अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वो लाल कलर का आपको बटन दिख रहा होगा, साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप हमारे नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ।
दोस्तों लाया हूँ आपके लिए एक multibagger stock जो जब भी मार्केट गिरे इस स्टॉक को अपने portfolio में ऐड करना, राइट। ये portfolio में ऐड करने लायक स्टॉक है KNR construction limited. Construction का फील्ड है, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर का काम ये करता है। ये स्टॉक को अपने रडार में रखो, ये डेफिनेटली multibagger रिटर्न आपको देके जाएगा। उसके दो तीन रीजन है दोस्तों। पहले से ये stock already multibagger stock है। पहले आप देखिए चार्ट में आप देख सकते हो दोस्तों, ये स्टॉक ऑलमोस्ट उस समय बीस रुपए के आसपास ट्रेड करता था, 2011 के आसपास बीस रुपए, और आज की जो इसकी वैल्यू है तीन सौ पैंसठ रुपए की है। तो ये stock already multibagger stock है। तो आपको उन स्टॉक को देखना होता है जो ऑलरेडी multibagger बन चुके हैं, वही स्टॉक multibagger बनेंगे, राइट। तो भाई अभी तीन सौ पैंसठ का प्राइस चल रहा है। मेरे हिसाब से इसका जो टारगेट है साढ़े बारह सौ रुपये का टारगेट है, और जो स्टॉप लॉस है मात्र सौ रुपये का स्टॉप लॉस है, राइट। क्योंकि मैं कभी भी इलॉजिकल बातें नहीं करता हूं। आपको मात्र सौ रुपये का स्टॉप लॉस लगाना है और आपको वेट करना है हज़ार रुपये के प्लस के टारगेट के। ये जो मैं टारगेट आपको दे रहा हूँ दो वजह से दे रहा हूँ। पहला, इसके जो प्रॉफिट है इतने शानदार, इतने गजब है भाई, अगर आप देखोगे ना आप ही हिल जाओगे। और शेयर होल्डिंग पैटर्न भी इसका बहुत शानदार है। तो भाई ये दो रीजन, और मेरा जो तीसरा होता है चार्ट, चार्ट रीडिंग। मेरी चार्ट रीडिंग मुझे बता रही है कि KNR Construction जब भी मार्केट गिरे इस स्टॉक को अपने portfolio में ऐड कीजिए और ये स्टॉक multibagger रिटर्न आपको देके जाएगा आपके बुक्स में। दोस्तों अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये 2018 में इसने पीक बनाया था और ये पीक इसने आज मतलब कल के दिन में ब्रेक कर दिया, और ये दो साल का पूरा एक पीक निकल के आता है। तो ये एक ब्रेकआउट हुआ है ये। तो ये दोस्तों cup and handle pattern का ब्रेकआउट हुआ है। डेफिनेटली इसके हिसाब से इसके टारगेट काफ़ी बड़े निकल के आते हैं। अब लेके चलता हूँ सीधा आपको इसके प्रॉफिट की तरफ, इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न और इसका चार्ट शेयर करूंगा आपके साथ, क्यों स्टॉक मुझे मार्केट में गिरते हुए, गिरती हुई मार्केट में अच्छा लगता है। तो देख लेते हैं एक बार इसके प्रॉफिट एंड लॉस और शेयर होल्डिंग पैटर्न। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको नाम स्टॉक का बता दिया है, KNR Construction Limited, BSE NSE दोनों में लिस्टेड कंपनी है और कंपनी का जो मार्केट कैप है ऑलमोस्ट पाँच हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का मार्केट कैप है और करंट प्राइस चल रहा है तीन सौ चौंसठ रुपये के आसपास, राइट। और हाई लो आप देख सकते हो, stock all all time high के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है। और दोस्तों कंपनी ने डिविडेंड यील्ड भी इतना खास नहीं, मतलब company just giving you dividend, मतलब आपको कम से कम अपने प्रॉफिट का कुछ हिस्सा आपके साथ शेयर करती रहती है कंपनी, तो अच्छी बात है।
स्टॉक की हम बात करते हैं, क्वार्टरली रिजल्ट की बात नहीं मैं करूंगा, मैं सीधा बात करूंगा इसके ईयरली रिजल्ट की, क्योंकि ईयरली रिजल्ट में दोस्तों काफ़ी शानदार इसके रिजल्ट आते हैं हर साल। देख सकते हो 2009 से लेके आपको 2020 तक इसके रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं आपके स्क्रीन में। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे दोस्तों 2009 से 2020 तक लगातार इसके जो प्रॉफिट है उसमें एक ग्रोथ नजर आ रही है, लगातार प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है। इसी वजह से मैं कह रहा हूँ इस स्टॉक को अपने रडार में रखो भाई। ये multibagger क्या, ये मल्टी multibagger रिटर्न आपको देके जा सकता है इस प्राइस से भी, तीन सौ चौंसठ रुपये से। अगर आपको 350 के प्राइस में मिलता है तो ये तो सोने में सुहागा हो गया, वहाँ तो डेफिनेटली आप इसको बाय करके चलना। में आप देख सकते हो मार्च 2019 का जो प्रॉफिट था इसका दो सौ इकहत्तर करोड़ के आसपास था, और मार्च 2020 का इसका जो प्रॉफिट था दो सौ छियासठ करोड़ के आसपास था। और अर्निंग पर शेयर भी इसका देख सकते हो लगातार बढ़ रहा है, ठीक है। तो इसको अपने स्टॉक को रडार में रखो, जब भी मार्केट गिरे इस स्टॉक को बाय करो। बड़े बड़े स्टॉक को बाय करने की आवश्यकता नहीं है, जैसे MRF है, MRF को भूल जाओ, इस स्टॉक में इन्वेस्ट करो। इन स्टॉक में अगर आज इन्वेस्ट करोगे तब जाके ढाई हज़ार रुपये का आपको दिखाएगा कल, ठीक है। दोस्तों आज के जो स्मॉल कैप शेयर होते हैं वो कल के लार्ज कैप बन जाते हैं, इसलिए इस स्टॉक को रखो रडार में। और शेयर होल्डिंग पैटर्न आपको दिखाता हूँ स्टॉक का। अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे दोस्तों देख सकते हो प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है ऑलमोस्ट 55% के आसपास है, काफ़ी अच्छा नंबर है, राइट। एक बड़ा तबका आ, मालिकों का इसको होल्ड करता है। और FII की आप देख सकते हो दोस्तों, FII की भी होल्डिंग ऑलमोस्ट 1.53% के आसपास है। और दोस्तों दोस्तों सबसे बड़ी बात जो हमारे घरेलू निवेशक है DII, उनका पैसा भी लगातार इसमें इंक्रीज हो रहा है, 34% के आसपास की उनकी होल्डिंग है। मतलब एक बड़ा तबका of mutual fund, mutual fund वाले भी इसको काफ़ी ज़्यादा होल्ड कर रहे हैं, उनका ये फेवरेट स्टॉक है। तो बड़े बड़े जो म्यूचुअल फंड कंपनीज है जिस पे आपने हज़ार रुपये दो हज़ार रुपये का sip लगा रखा है, वो म्यूचुअल फंड कंपनी भी स्टॉक को होल्ड करती है। आपको अभी स्क्रीन में दिख जाएगा कि कौन कौन सी कंपनियां इसको होल्ड करती है। और साथ ही में दोस्तों आप देख सकते हो पब्लिक, पब्लिक मतलब जनरल पब्लिक जो रिटेल पीपल होते हैं वो कितनी कम है स्टॉक में, 9% के आसपास है, बहुत छोटा नंबर है रिटेल पब्लिक का स्टॉक में। तो भाई जिस स्टॉक में रिटेल पब्लिक बहुत कम होती है वो स्टॉक डेफिनेटली रॉकेट हो सकता है, ये मेरा मानना है। आपका मानना क्या है नीचे कमेंट करके बता सकते हो कि भाई ये स्टॉक multibagger होगा या नहीं होगा, राइट। और आप अपने विचार भी नीचे कमेंट करके शेयर कर सकते हो। और अब लेके चलता हूँ आपके इस स्टॉक के चार्ट की तरफ, KNR construction chart. तो देखिए ये रहा, इस स्टॉक का मैंने चार्ट खोला हुआ आपके सामने, ये डेली चार्ट मैंने खोला हुआ है। अब आपको क्या दिख रहा है इसमें, ये 2018 के आसपास इसने पीक बनाया था, राइट। उसके तब से ये स्टॉक एक कंसोलिडेशन फेज में चले गया, राइट। और देख सकते हो दोस्तों इसने हाल फिलहाल में ब्रेकआउट दिया है इस स्टॉक में। तो इसी ब्रेकआउट के आसपास आपको बाय करना 350 के आसपास, ठीक है। और देख सकते हो एक अच्छा खासा एक cup and handle pattern भी बना रहा है, ठीक है। तो ये जो आपका है आपका कंसोलिडेशन पीरियड हो गया, तो टारगेट भी आपका डबल होना चाहिए इतना। जो टारगेट निकल के आते हैं मेरे इसके, आपको मैं टारगेट बता देना चाहता हूँ। टारगेट है साढ़े पाँच सौ का पहला टारगेट है, फिर आठ सौ रुपये का टारगेट है, फिर हज़ार रुपये का टारगेट है, और लास्ट टारगेट मेरा साढ़े बारह सौ रुपये का, जो हमें स्टॉप लॉस लगाना है। स्टॉप लॉस मैंने आपको बता चुका हूँ, आप लगाना है इसमें सौ रुपये का स्टॉप लॉस, मतलब अगर आप तीन साढ़े तीन सौ में बाई करते हो तो आपका स्टॉप लॉस होगा दो सौ चालीस के नीचे, ठीक है। आपको मात्र सौ रुपये का स्टॉप लॉस लगाना है और वेट करना है कम से कम हज़ार रुपये के टारगेट के लिए, ठीक है। बाकी बाकी जो फ्यूचर में अपडेट होंगे वो मैं आपको चार्ट के माध्यम से शेयर कर दूंगा, एक छोटा सा वीडियो बना के अपडेट कर दूंगा, उसमें अब ये चल रहा है, ये चल रहा है, राइट। और एक बात ऐड करना चाहूँगा, देखो भाई ये मेरा खुद का पर्सनल व्यू है, आप अपना पर्सनल व्यू या अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह ले लेना बाय करने से पहले, या नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हो कि आपको ये स्टॉक अच्छा लगता है या नहीं लगता है। तो भाई मेरे हिसाब से स्टॉक डेफिनेटली बाय बनता है और डेफिनेटली आपको एक multibagger रिटर्न देके जा सकता है। जब भी मार्केट गिरे इस स्टॉक पर नज़र में रखो, ये आपको एक अच्छे रिटर्न देके जा सकता है। और दूसरी बात, reliance, MRF जो बड़े बड़े स्टॉक है, हीरो मोटो का, उनको छोड़ो, छोटे स्मॉल कैप शेयर को पकड़ो जो अभी तीन सौ चार सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहे हैं, जिनका फ्यूचर है, जो कल निफ्टी फिफ्टी के इंडेक्स में राज करने वाले हैं। तो इन स्टॉक को अपने रडार में रखो भाई, ठीक है, स्टॉक को रडार में रखो, एक multibagger रिटर्न देके जा सकता है। व्यू यही था KNR Constructions के बारे में। अगर आपका कोई सुझाव है, विचार है, डेफिनेटली नीचे कमेंट करके बता सकते हो, वीडियो में लाइक करके अप्रिशिएट कर सकते हो और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और वीडियो को शेयर कर देना अगर थोड़ा भी हेल्प मिलती है हमारे चैनल के माध्यम से आपको पैसा बनाने में, समझने में मार्केट को, तो डेफिनेटली शेयर करके जाना। टेलीग्राम में, व्हाट्सअप में और ट्विटर में, इंस्टाग्राम में, सब जगह फैला दो। जितना ज़्यादा शेयर करोगे उतनी ज़्यादा हमारी भाई की रीच बढ़ेगी। तो शेयर ओपी राइट अवे। और एक और चीज़ बोलना चाहूँगा, हम नीचे हमारे ग्रुप्स के लिंक्स है, इंस्टाग्राम का, ट्विटर का, टेलीग्राम का, सबके लिंक दे रखे, वहाँ भी हमें फॉलो कर लेना। तो मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading and long term investment.
तो दोस्तों यह है KNR Constructions की लेटेस्ट न्यूज़। टिकट टैब के अकॉर्डिंग इसकी जो एंट्री पॉइंट है उसको काफ़ी अच्छा लगता है क्योंकि ये ओवरबोट जोन में नहीं है और नो रेड फ्लैग्स में आता है और इंट्रिंसिक वैल्यू के हिसाब से ये अच्छा उनको नहीं लग रहा है, लेकिन रिटर्न वर्सेस एफडी रेट में काफ़ी अच्छी रिटर्न इसने दी है एज कंपैरिजन एफडी रेट्स।